एवरीबॉडी Gadit mantra में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि एसएससी ने 2021 का नया कैलेंडर जारी कर दिया है। इसमें ये बताया गया है कि कब किस वैकेंसी आएगी 2021 वाली और उसका एग्ज़ाम कब होगा। तो सबसे पहले SSC CGL 2021 की वैकेंसी आएगी, जिसका एग्ज़ाम अप्रैल में होगा। इसके बाद सीएसएल आएगा, इसका एग्ज़ाम मई में होगा, के बाद एमटीएस आएगा, का एग्ज़ाम जून में होगा, ठीक। तो यदि आप भी पहली बार एसएससी का एग्ज़ाम देने वाले हैं और पहले ही अटैम्प्ट में आप एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ सिलेबस के बारे में और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो सबसे पहले एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं कि SSC CGL, सीएसएल या एमटीएस, इनके सभी एग्जाम में क्या क्या आता है। तो पहले हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं जो आपको सिक्सटी मिनट में अटैम्प्ट करने होते हैं, जिसमें से पच्चीस मैथ के होते हैं, पच्चीस रीजनिंग के होते हैं, पच्चीस जीएस के होते हैं और पच्चीस इंग्लिश के होते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया एग्जाम का पैटर्न। अब बात करते हैं सिलेबस की। तो आप ऑफिशियल साइट में जाकर के पूरा विधिवत सिलेबस पहले तो आप देख लीजिए, ठीक है। अब सिलेबस को तैयार कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक। तो आती स्पेशली प्रॉब्लम होती है मैथमेटिक्स की, क्योंकि कंपटीशन जो है ये बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है धीरे धीरे, और मेन प्रॉब्लम है टाइम की, मतलब टाइम को ही आपको मैनेजमेंट करना है, क्योंकि मैथ जो ठीक ठाक कैलकुलेटिव आती है और जो प्रॉब्लम करता है वो मैथ रीजनिंग ही कर रहा है, ठीक है। और जीएस और इंग्लिश जो है उसमें कोई विशेष दिक्कत नहीं होती, आपको आता है तो एक बार में आप करते चले जाएंगे, ठीक। अब मैथ और रीजनिंग कैसे तैयार करना है, जीएस कैसे तैयार करना है, इंग्लिश कैसे तैयार करना है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले यदि आप बिल्कुल बिगनर हैं तो आप या तो किरण की या आर एस अग्रवाल की बुक उठा लीजिए और सिलेबस को अच्छे से प्रिपेयर करिए। या तो आप किसी टीचर से टीचर को ज्वाइन कर लीजिए या यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर हैं उनको आप फॉलो कर लीजिए। सबसे पहले आप मैथमेटिक्स के पूरे टॉपिक का टॉपिक क्लियर करना है विथ अर्थमेटिक एंड एडवांस को, ठीक। इसके बाद में आप प्रैक्टिस करना चालू कर दीजिए। रही बात रीजनिंग की, तो रीजनिंग में आपको कुछ टॉपिक हैं जैसे क्लॉक हो गया, पजल हो गया, सिटिंग अरेंजमेंट हो गया, इनको भी पढ़ने की ज़रूरत होती है और आगे जब आप एस टी देंगे तो ये अपने आप प्रिपेयर हो जाएंगे। अब रही बात आपकी जीएस की, तो जीएस के लिए सबसे अच्छी बुक मैं बता दूं आपको तो लूसेंट की बुक है। आप लूसेंट को जितने ज़्यादा बार रिवाइज़ करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा। प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन आए, ये मान के चलिए साठ से पैंसठ परसेंट आपको लूसेंट से ही मिल जाएंगे, डिक्टो बिल्कुल मिल जाएंगे। तो आप लूसेंट को अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दें, ठीक। दूसरी मार्केट में एक जो बुक आती है स्पीडी की करंट अफेयर की, तो आप पूरी 2021 की करंट अफेयर की एक बुक ले लें, पार्ट में आएगी छः छः महीने के या वन ईयर के पार्ट में, और उसको आप अच्छे से रिवाइज़ करना चालू कर दें तो जीएस आपकी इससे हो जाएगी, ठीक। अब बात आई इंग्लिश की, तो इंग्लिश के लिए एक नॉर्मन लेविस की बुक आती है, उससे आपकी वोकैब तैयार हो जाएंगी। इसके बाद मिरर ऑफ कॉमन एरर की एक बुक आती है जिसमें एसएससी के आए हुए पेपर, प्रीवियस ईयर के पेपर दिए हुए हैं, तो आप उससे उसका सिलेबस भी पढ़ सकते हैं, और उसके मतलब जो टॉपिक भी हैं उनको भी तैयार करें और साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे तो आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा कैसे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आते थे, ठीक है। और साथ ही साथ ऑनलाइन तमाम सारे टीचर्स हैं यूट्यूब पे, इनमें किसी के आपको कोर्स कोर्स को पढ़ लेना है, अच्छे से पूरा प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। तो इससे आपकी इंग्लिश भी क्लियर हो जाएगी। अब आई रीजनिंग की बात, तो रीजनिंग में कोई विशेष आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप कुछ टॉपिक जो मैंने बताए उनको आप प्रिपेयर कर लीजिए और साथ ही साथ में प्रैक्टिस जब करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब दो महीने बाद ये दो ढाई महीने तक पूरा प्रोसेस अप्लाई करना है, ठीक, तब तक आपका सिलेबस लगभग लगभग ख़त्म हो जाएगा। <clears throat> थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि सिलेबस पाँच से छः महीने का होता है, ढाई महीने में आपको कवर करना पड़ेगा, ठीक। जब आप दो ढाई महीने कंप्लीट कर लेते हैं तब आप एस टी देना चालू कर दें। मीन कम से कम दिन में एक या हो जाए तो दो एस टी आपको देना ही देना है, ठीक है। यदि दो आप एस टी देंगे तो हो सकता है पहली बार आपके नंबर बहुत कम है, लेकिन धीरे धीरे उसमें डीमोटिवेट नहीं होना है, धीरे धीरे नंबर इंक्रीज होना चालू हो जाएंगे। तो आप प्रेफर कर सकते हैं, या तो टेक्स्ट बुक की एस टी प्रेफर कर सकते हैं, अड्डा टू फोर सेवन की भी कर सकते हैं, दोनों एस टी बहुत अच्छी हैं। इनमें प्रीवियस ईयर के पेपर भी दिए होते हैं और साथ में ये लोग मॉक टेस्ट भी देते हैं, ठीक। तो आप जो है अब करना क्या है, मॉक टेस्ट आप देते हैं तो जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं, ठीक, तो वो आपको करना है नोट डाउन कर लेना, विशेषकर मैथ का और रीजनिंग का, क्योंकि जीएस ज़रूरी नहीं कि आगे वही क्वेश्चन रिपीट हो और कोई विशेष ऐसा नहीं कि इंग्लिश भी बार बार रिपीट हो। हाँ ये क्या दो साल तक क्या है एसएससी ने पैटर्न अप्लाई किया है कि जो प्रीवियस ईयर की इंग्लिश थी, इंग्लिश बिल्कुल आसान कर देता है पेपर में। तो प्रीवियस ईयर की इंग्लिश पूरी रिपीट हो रही है, तो आप एक एमबी की बुक आती है उसको भी आप ले लीजिए, उसको आराम से एक, एक या दो टेस्ट रोज डेली लगाइए और उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, तो आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक। अब मैथ की बात करी जाए रीजनिंग की, तो रीजनिंग में कुछ टॉपिक होंगे जिनमें प्रॉब्लम होती है, उनको आप यूट्यूब में किसी भी टीचर से आप पढ़ लीजिए। विशेष प्रॉब्लम होगी मैथ से, तो जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं और बार बार वो रिपीट होते हैं तो आप उनको लिख लीजिए और उनको प्रैक्टिस करते रहें, ठीक। जब आप करीब पचास साठ के आसपास एस टी दे लेंगे तो आपको खुद अपने आप इम्प्रूवमेंट समझ में आने लगेगा और आपका स्कोर भी गेन होने लगेगा, ठीक है। और कोई दिक्कत हो तो वीडियो में कमेंट भी करें और इस प्रक्रिया को यदि अप्लाई करेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, ठीक। तो वीडियो को लाइक भी करना है, कमेंट भी करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, जिससे काफ़ी लोगों को इस वीडियो से फ़ायदा मिले और वो भी पहले ही अटैम्प्ट में अपना एग्ज़ाम क्रैक कर पाएँ, ठीक। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for your time.